तो ये देखो भाई नई Thar 5 door दिख गई है अपने को, और भाई क्या लग रही है, सीरियसली मस्त लग रही है देखने में तो, एक नंबर। फुल भगा रहा है भाई। हमारी जिमनी दाब मान रही है बेचारी यहाँ पर, वो खेचम खेच ले रहा है बंदा।
Continue for one and a half kilometers.
ये देखो
जाएगा कहाँ बेटे,
भाई रेंगलर लग रही है पूरी, रेंगलर
जाम में जाएगा कहाँ?
पूरी रेंगलर लग रही है। तो
इस ट्रिप पे तो निकल ही गए थे, लेकिन उससे पहले हमें याद आया कि यार कहीं पे भी ऐसा ना हो कि जिससे हमारी ट्रिप ख़राब हो। टायर पंचर किट वगैरह हमने रख ली एंड जो एयर इन्फ्लेटर वगैरह वो भी रख लिया, लेकिन उसके बाद याद आया मेरे को कि यार कहीं पे भी यदि वायरिंग इशू आया, चूहे गाड़ी में घुस गए, वायर काट दी, तो हो जाएगा अपने लिए काफ़ी बड़ा इशू और उसको फिर ठीक करने के लिए जल्दी से कोई आएगा भी नहीं। तो चलो दिखाता हूँ, मैंने कुछ ऐसा डिवाइस लगाया है जिससे कि शायद वो प्रॉब्लम भी जो हमें इस ट्रिप में नहीं आएगी और ना ही लास्ट हमने जितनी भी ट्रिप की उनमें भी आई। तो यहाँ पे आप लोग देखो कारकेट डिवाइस मैंने यहाँ पे लगाया है और ये जो डिवाइस है ना ये अल्ट्रासाउंड लाइक इसमें छोड़ता है और वो पूरी रिफ्लेक्ट होती है आपके इंजन में, जिससे कि चूहे आते तो हैं बट वो रुक नहीं पाते, वो निकल जाते हैं कुछ टाइम बाद, तो वो वायर कटिंग वगैरह करेंगे नहीं और आपको अपने ट्रिप में कहीं पे भी इशू आएगा नहीं। जल्दी से इसका बॉक्स देख लो आप लोग। यहाँ पे जो है मैंने ये अमेजोन से मंगाया था, आप लोग भी मंगा सकते हो। तो यहाँ पे जो है इसकी फोर्थ जनरेशन है और काफ़ी बढ़िया डिवाइस है। काफ़ी टाइम मैंने पहले भी यूज किया था ये, बलेनो में भी, स्विफ्ट में भी, कुछ ऐसी पैकेजिंग इसकी। तो यहाँ पे डिवाइस अपना और आप घर बैठे इसको लगा सकते हो, कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये बेल्ट इसके साथ में मिलती है और प्लस माइनस में जो आपको डायरेक्ट बैटरी में लगाना है। अब ये है कि आपको 10 से 15 दिन में ना मतलब गाड़ी स्टार्ट करनी पड़ेगी, वरना थोड़ा बहुत इश्यू हो सकता है, बट अभी तक मेरे साथ तो हुआ नहीं है। बट कंपनी खुद बोलती है कि भाई आप लोग गाड़ी को स्टार्ट कर लो 10 से 15। सो लो जी आ गई है 5 door thar और अभी जो है टेस्ट की जा रही है लेह सिटी में, लेह लद्दाख में बोल सकते हो, क्योंकि वहाँ पे जो ना हाई एल्टीट्यूड होता है और वहाँ पे यदि गाड़ी कोई सक्सेस लाइक जो है पास हो जाती है परफेक्टली, तो वो जो है फिर कहीं पे भी इश्यू क्रिएट नहीं करती है। That's why इस गाड़ी का यहाँ पे टेस्ट हो रहा है। और ये जो गाड़ी है ना जस्ट हमारे आगे आगे ही चल रही थी, तो हमने जो है भाई इसको फिर नहीं छोड़ा। जहाँ पे जाके खड़ी हुई ना लास्ट में, हम वहां तक भी पहुंच गए कि यार आज जो है गाड़ी देख के रहेंगे कि गाड़ी है कैसी। सबसे पहले आपको बता दूं, ये जो गाड़ी है ना इसमें वो प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आने वाली जो आपको पहले थार में आती थी। क्या कि इस गाड़ी के चारों पहियों में जो है डिस्क ब्रेक है, ब्रेकिंग इसकी ज़बरदस्त होने वाली है। इसके जो व्हील्स हैं वो भी I think काफ़ी बड़े बड़े दे रखे हैं। तो यहाँ पे जो है ना इन्होंने राइट में टर्न लिया, हम सोचे पता नहीं यार कहाँ लेके जाएंगे या फिर हमसे छुप रहे हो कहीं, तो हम भी पीछे पीछे चले गए और हमने भी देखा कि यार क्या है क्या नहीं। तो उसके बाद गाड़ी यहाँ पे खड़ी थी और हमने इनको लाइक जो है ऐसे ही बातों में लगाया और भाई हमने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई। तो यहाँ पे देखो पीछे भी डिस्क दिया गया है पीछे वाले टायर में, तो जो ब्रेकिंग इश्यू पहले आता था थार ओनर्स को वो अब शायद नहीं आएगा इस वाली गाड़ी में। उसके बाद साइड से देखो काफ़ी लंबी दिखेगी आपको, 5 डोर हैं इसके अंदर पूरे पूरे, और देखने में जो है गाड़ी काफ़ी ज़्यादा बड़ी बल्कि मस्कुलर लग रही है।
तो लुक्स वाइज तो नो डाउट गाड़ी काफ़ी तगड़ी है। फ्रंट में ग्रिल का डिज़ाइन जो है वो चेंज किया जाएगा और ज़्यादा बेहतरीन आपको जो है बाहर से कोई ग्रिल लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो that's why अब की बार महिंद्रा ने ही ग्रिल चेंज कर दी है, जो कि आप देख रहे हो। उसके बाद एक और बड़ा चेंज है जो कि मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। सो भाई इस गाड़ी की जो चौड़ाई है ना वो भी थोड़ी बहुत डिफरेंट होने वाली है। लाइक जो नो, अभी जो आपकी थ्री डोर थार है ना उससे थोड़ी डिफरेंट होगी इससे लाइक जो है विड्थ वगैरह। उसके बाद फिर इस गाड़ी में आपको देखने को मिलेगी हर जगह एलईडी, कहीं पे भी हेलोजन का यूज़ नई वाली 5 डोर थार में नहीं होने वाला है। ये देखो हेडलाइट कोई आफ्टर मार्केट की जरूरत नहीं है, कंपनी ही आपको बेस्ट क्वालिटी एलईडी हेडलाइट देने वाली है। एलईडी इंडिकेटर्स यहाँ पे साइड में देख रहे हो आप लेफ्ट में, तो ये सब जो है अब कंपनी ही देने वाली है। अब एक और चीज़ ऐसी है जो कि आप सोच रहे हो कि हाँ यार वहाँ तो लाइक हेलोजन ही हमें मिलेगा, तो आप सोच रहे हो कि यार हेलोजन कहीं फॉग लैंप ना मिल जाए, तो नहीं, यहाँ पे भी एलईडी का यूज़ किया गया है। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद लगा कि हाँ यार अब की बार जो है Mahindra Thar में कोई कमी नहीं छोड़ने वाला। और ये जो थार है ना ये सीरियसली काफ़ी ज़बरदस्त जो है प्रोडक्ट होने वाला है। तो आप लोग जो है इसके लिए वेट करो और जिस प्रोडक्ट की एड मैंने की है लाइक स्टार्टिंग में कारकेट की, उसको आप खरीद सकते हो। नीचे मैं लिंक दे देता हूँ क्योंकि वो काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है, हमने यूज़ किया तीन बार मैं अभी तक लद्दाख जा चुका, तीनों बार मैंने वो यूज़ किया है। और एक बार जो है मैं गया था हिमाचल, उस टाइम पे मैंने यूज़ नहीं किया, that's why मेरी गाड़ी के जो है तार काट दिए थे चूहे ने। लेकिन ये प्रोडक्ट जब से यूज़ कर रहा हूँ ना भाई सीरियसली मज़ा आ गया, मतलब कोई इश्यू नहीं आता गाड़ी में कहीं पे भी। साथ में दो तीन गाड़ियाँ और खड़ी है ना तो उनमें भी चूहा नहीं जाता है। तो इतना बेहतरीन प्रोडक्ट है, आप भी जाओ खरीदो कारकेट को और अपनी गाड़ी में लगाओ, कोई बड़ी बात नहीं है यार। हम लाखों रुपए गाड़ी पे लगा देते हैं तो कुछ दो चार हज़ार रुपये लाइक जो है ऐसे प्रोडक्ट पे नहीं लगा सकते। सो गाइस आप जो है लगा सकते हो और अपनी गाड़ी को प्रोटेक्ट कर सकते हो। तो चलो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस गाड़ी की जो लॉन्च है वो नेक्स्ट ईयर होने वाली है लाइक 2024 में, और जो प्राइसिंग है इसकी वो 25 लाख तक जाएगी टॉप मॉडल की। तो अभी कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट करो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.